तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ साउथ की सुपर नेचुरल हॉरर मूवी को, जिसका नाम है दिया, और इस फ़िल्म का कंसेप्ट एकदम हटके है। ऐसी फ़िल्म शायद ही बनी हो, और इसी फ़िल्म की कहानी को हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। और इसी तरह का फ्रेश और न्यूली कंटेंट आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो शुरू करते हैं इस फ़िल्म की कहानी को। तो दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग में हमें दो कपल्स को दिखाया जाता है, और इन कपल्स का नाम होता है तुलसी और कृष्णा, और ये एक हॉस्पिटल में आए हुए होते हैं और डॉक्टर का वेट कर रहे होते हैं, जिसके बाद डॉक्टर उन दोनों को अपने ऑफ़िस में बुलाती है और यहाँ डॉक्टर का कृष्णा से कहना था कि उसकी उम्र कितनी होगी, जिस पर वो बताता है उसकी उम्र अभी 19 साल है और डॉक्टर कृष्णा को ये भी बताती है तुलसी प्रेग्नेंट है और ये बच्चा कृष्णा का होता है और ये बात उन्हें अपने माता पिता को बतानी होगी, लेकिन अभी ये दोनों साथ में कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं। अब ये खबर उनके पेरेंट्स को भी मालूम चल जाती है, जिसके चलते उनके पेरेंट्स हॉस्पिटल में आ जाते हैं और कृष्णा के पेरेंट्स सारी गलती तुलसी की ही बताते हैं। फिर कृष्णा के पिता और तुलसी के मामा के बीच काफ़ी तगड़ी वाली बहस भी हो जाती है। अब यहाँ से कहानी को पाँच साल बाद दिखाया जाता है, जहाँ पर तुलसी और कृष्णा की धूमधाम से शादी हो रही होती है और इस शादी को लेकर कृष्णा और तुलसी काफ़ी खुश थे और यहाँ पर कृष्णा के पिता ने सारे रिश्तेदारों को होटल के बजाय अपने घर पर ही रुकने के लिए बोल दिया था। फिर अगले दिन कृष्णा के पिता ने कृष्णा और तुलसी के हनीमून के लिए टिकट्स बुक करा दी थी। अब कृष्णा और तुलसी हनीमून के लिए निकल जाते हैं और वो खूब इंजॉय करते हैं। फिर यहाँ पर हम देख पाते हैं तुलसी एक बच्ची की पेंटिंग बना रही होती है और वहीं दूसरी तरफ़ हमें एक सफ़ेद कपड़े पहने छोटी बच्ची दिखाई पड़ती है। फिर तभी कृष्णा तुलसी के पास आता है और उसका तुलसी से कहना था कि वो खुश क्यों नहीं है। यहाँ पर हमें मालूम चलता है कॉलेज के समय तुलसी प्रेग्नेंट हो गई थी और यही सीन हमें कहानी के स्टार्टिंग में दिखाया गया था और उस दिन हॉस्पिटल में तुलसी का अबॉर्शन करवा दिया था और तुलसी उस बच्चे का नाम दिया रखने वाली थी और आज दिया ज़िंदा होती तो पाँच साल की होती और यहाँ वो पेंटिंग भी दिया की बना रही थी। इसके बाद दिया और कृष्णा हनीमून से वापस लौट आते हैं और अपने नए घर चले जाते हैं और वहाँ कृष्णा के पिता का नए घर का केस चल रहा होता है और इस केस को उसके पिता जीत जाते हैं। अब कृष्णा और तुलसी अपने नए घर के अंदर जाते हैं और यहाँ हम देखते हैं तुलसी खुश नहीं थी और वहीं उस दिया नाम की छोटी बच्ची को भी दिखाया जाता है बालकनी के बाहर। यहाँ कृष्णा का तुलसी से कहना था कि वो अब पुरानी बातों को भूल जाए और कृष्णा भी उस बच्ची को चाहता था, लेकिन हालात ही कुछ और थे क्योंकि अबॉर्शन का फैसला उसके पिता का था, इसलिए अबॉर्शन करना पड़ा। अब यहाँ कृष्णा तुलसी से कहता है वो एक और बच्चा कर लेंगे। ये बात सुनकर थोड़ी देर के लिए तुलसी खुश हो जाती है, जिसके बाद तुलसी के कमरे में उसी छोटी बच्ची को देखते हैं। असल में ये छोटी बच्ची एक आत्मा होती है और ये तुलसी की बेटी होती है। यहाँ पर जो दिया की स्पिरिट होती है वो हमेशा से ही तुलसी के साथ थी, लेकिन तुलसी को दिखाई नहीं देती, मगर तुलसी को महसूस ज़रूर होती है क्योंकि तुलसी दिया की ही पेंटिंग बना रही थी। खैर अब कृष्णा को देखते हैं, वो बाहर से घर लौट आता है और उसे वहाँ एक आदमी मिलता है। वो कृष्णा को वार्निंग देकर चला जाता है क्योंकि इस आदमी पर कृष्णा के पिता ने केस कर दिया था और इसका नाम मुरली होता है और ये बेल पर जेल से बाहर आ जाता है। अब कृष्णा जाकर ये बात अपने पिता को बताता है और फिर तुलसी भी वहाँ आ जाती है। फिर थोड़ी देर बाद भी दिया वहाँ आ जाती है और कृष्णा के पिता को देखकर आग बबूला होने लगती है, क्योंकि उसके पिता की वजह से वो आज ज़िंदा नहीं थी, क्योंकि उन्होंने तुलसी का अबॉर्शन करवा दिया था, जिसकी वजह से आज दिया ज़िंदा नहीं है। जिसके बाद कृष्णा के पिता वहाँ से जाने लगते हैं और दिया भी उनके पीछे चल देती है। फिर रात होते ही दिया की आत्मा घर के सारे नल चालू कर देती है, जिससे पूरी टंकी खाली हो जाए। अब टंकी खाली भी हो जाती है। फिर कृष्णा के पिता छत पर जाकर पानी की टंकी को चेक करने जाते हैं, क्योंकि नल में पानी नहीं आ रहा था और वो देखते हैं पूरी की पूरी टंकी खाली थी। फिर तभी दिया की आत्मा आकर कृष्णा के पिता को पानी की टंकी के अंदर धकेल देती है। फिर अचानक से टंकी के अंदर पानी भरने लगता है और यहाँ वो अपनी जान बचाने के लिए ऊपर आने की कोशिश करता है, मगर दिया की आत्मा टंकी के ढक्कन को लगा देती है, जिसकी वजह से कृष्णा के पिता उस टंकी के अंदर मारे जाते हैं और ये खबर अगले दिन सभी घर वालों को मालूम चल जाती है, जिसके चलते वह पुलिस आकर उस पानी की टंकी से कृष्णा के पिता की डेड बॉडी को बाहर निकालती है और ये खबर कृष्णा को भी मालूम चल जाती है और वो टूट जाता है। अब पुलिस डेड बॉडी को मुर्दाघर भिजवा देती है और कृष्णा और तुलसी वहीं मुर्दाघर के बाहर खड़े हो जाते हैं कि तभी दिया की आत्मा भी वहाँ आ जाती है और वो तुलसी को भी गुस्से से देखती है, जिसके बाद पुलिस स्टेशन को दिखाया जाता है। वहाँ हमें एक पुलिस ऑफिसर अग्नि को दिखाया जाता है। यहाँ जो पुलिस ऑफिसर होता है वो कृष्णा के पिता का केस हैंडल कर रहा होता है। ये ऑफिसर एक कामचोर होता है और ये बात उसके दो कांस्टेबल बता रहे होते हैं। अब यहाँ सीनियर पुलिस ऑफिसर अग्नि को बताता है ये एक एक्सीडेंट नहीं था, बल्कि ये एक मर्डर है और इस केस को सॉल्व करने को अग्नि से बोलते हैं। अब अग्नि कृष्णा के पास जाकर भी यही मर्डर वाली बात बताता है। वो बोलता है ये एक खून है, जिसके बाद अग्नि को कृष्णा से पूछताछ पर मालूम चलता है उसे कोई धमकी देकर गया था। अब कृष्णा पुलिस के साथ उस आदमी के पास जाता है और उस आदमी का कृष्णा से कहना था कि उसने किसी को भी नहीं मारा, लेकिन कृष्णा उस पर काफ़ी भड़क उठता है, मगर पुलिस कृष्णा को संभाल लेती है, जिसके बाद कृष्णा अपनी पत्नी तुलसी को लेकर घर आ जाता है और तुलसी से उसका कहना था कि वो अपनी माँ को लेकर अपने घर चली जाए और वो खुद काम करके वापस घर लौट आएगा। फिर वही हम रात को तुलसी की माँ को देखते हैं, वो वॉशरूम जाती है और डोर अचानक से लॉक हो जाता है और ये दिया की आत्मा का काम था। फिर तभी वहाँ तुलसी आती है और अचानक अपने आप वॉशरूम का लॉक खुल जाता है और तुलसी की माँ अगली सुबह निकल रही होती है, बट उनका तुलसी से कहना था कि वो पहले कृष्णा से मिलकर जाएगी, इसलिए तुलसी अपनी माँ के लिए एक कैब बुक करवाती है। फिर उसकी माँ कृष्णा की कंस्ट्रक्शन साइट पर जाने लगती है, मगर तुलसी अपनी माँ से बोलती है उसे एक इमरजेंसी है, इसलिए उसे हॉस्पिटल पहुँचना है और वो अपनी माँ के साथ कैब शेयर करती है। फिर तुलसी अपनी माँ को कंस्ट्रक्शन साइट पर छोड़कर वहाँ से हॉस्पिटल निकल जाती है और ये बोल कर जाती है, आपको कृष्णा घर पर छोड़ देगा। इसके बाद वो अंदर बिल्डिंग में चली जाती है और लिफ्ट के अंदर घुस जाती है, मगर वो लिफ्ट वहाँ पर लगाई जा रही होती है। फिर तभी उस लिफ्ट में दिया की स्पीड आ जाती है और लिफ्ट को नीचे ले जाने लगती है और ऊपर वर्कर उस लिफ्ट को रोकने की कोशिश करते हैं, मगर दिया अपनी शक्तियों से लिफ्ट के तारों को ही तोड़ देती है। फिर तभी लिफ्ट नीचे गिर जाती है और तुलसी की माँ उस लिफ्ट में मारी जाती है, लेकिन ये बात किसी को भी पता नहीं होती कि लिफ्ट के अंदर कोई था भी। अब कृष्णा सुबह ब्रेकफास्ट कर रहा होता है कि तभी वो तुलसी से उसकी माँ के बारे में पूछ लेता है। या तुलसी बताती है, मैंने तो अपनी माँ को तुम्हारी कंस्ट्रक्शन की साइड पर छोड़ा था, मगर कृष्णा का तुलसी से कहना था कि उसकी माँ मेरे पास तो नहीं आई। फिर तभी कृष्णा के पास फ़ोन आता है और उस फ़ोन से मालूम चलता है कि तुलसी की माँ लिफ्ट एक्सीडेंट में मारी गई है कि तभी वो वहाँ निकल जाते हैं और तुलसी अपनी माँ की मौत को लेकर रोने लगती है और टूट जाती है, लेकिन कृष्णा उसको संभालता है। फिर तुलसी की माँ का अंतिम संस्कार किया जा रहा होता है कि तभी वहाँ तुलसी का मामा आ जाता है और दिया की आत्मा तुलसी के मामा को देखकर भड़क उठती है, जिसके बाद तुलसी का मामा अपनी बहन की चिता को आग लगा ही रहा होता है कि तभी उसको हार्ट अटैक आ जाता है, जिसके चलते उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है और एडमिट कर दिया जाता है। अब दूसरी तरफ़ तुलसी अपनी माँ की मौत को लेकर काफ़ी परेशान थी। फिर तुलसी का कृष्णा से कहना था कि उसको अपने मामा को देखना है। फिर वो हॉस्पिटल मामा को देखने निकल जाते हैं और उनकी वहाँ फैमिली डॉक्टर होती है और दिया की आत्मा उसे भी बड़े गुस्से से देख रही होती है। फिर दिया उस फीमेल डॉक्टर की कार में जाकर बैठ जाती है। फिर डॉक्टर अपनी कार को लेकर निकल जाती है और रास्ते में दिया की स्पीड उस कार का एक्सीडेंट करा देती है। फिर डॉक्टर मारी जाती है। फिर पुलिस इन्वेस्टिगेट करने डॉक्टर के घर जाती है और उन्हें वहाँ पर तुलसी और कृष्णा मिलते हैं। यह पुलिस को मालूम चलता है डॉक्टर उनकी फैमिली डॉक्टर थी, जिसके बाद पुलिस तुलसी और कृष्णा को और पूछताछ के लिए उन्हें पुलिस स्टेशन ले जाती है। अब यहाँ पर पुलिस का कहना था कि उस डॉक्टर का भी मर्डर ही हुआ है, क्योंकि कार के अंदर चाइल्ड लॉक ऑन हो गया था, जबकि कार के अंदर कोई बच्चा ही नहीं था। लेकिन हमें मालूम है उस कार के अंदर दिया की स्पीड थी, जिसने उसको मारा है। अब दूसरी तरफ़ तुलसी के मामा को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाता है और वो तुलसी और कृष्णा से मिलने आए होते हैं। फिर वो मिलकर अपने घर निकल जाते हैं और यहाँ कृष्णा भी अपने काम पर निकल जाता है। अब तुलसी घर में अपनी फैमिली फ़ोटोज़ को लगा रही होती है और तभी उसे मालूम चलता है जो लोग मारे गए हैं उनकी वजह से ही तुलसी को अबॉर्शन करवाना पड़ा था, जिसके बाद हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है आज से पाँच साल पहले का, जहाँ हमें दिखाया जाता है तुलसी के मामा और कृष्णा के पिता को। वो लोग कृष्णा और तुलसी की शादी के लिए मान गए थे, मगर वो तुलसी और कृष्णा को आगे बढ़ाना चाहते थे, लेकिन उससे पहले तुलसी का अबॉर्शन करवाना चाहते थे। यहाँ तुलसी उनके सामने बहुत गिड़गिड़ाती है, मगर कोई उसकी बात नहीं सुनता और यहाँ तक कि कृष्णा भी। फिर तुलसी का अबॉर्शन करवा दिया जाता है। फिर अब तुलसी को मालूम चल जाता है पहले कृष्णा के पिताजी, फिर उसकी माँ, फिर डॉक्टर, इसके बाद उसके मामा मारे जाएँगे, जिसके चलते तुलसी अपने मामा को कॉल भी करती है, मगर फ़ोन नहीं लगता, क्योंकि दूसरी तरफ़ दिया ने उसके मामा को एक कंटेनर के नीचे दबाकर मार दिया था। अब यहाँ तुलसी को सब कुछ समझ आने लगा था और दिया की आत्मा हमेशा से उसके साथ ही थी। अब तुलसी दिया की आत्मा को आवाज़ लगाती है और वो आत्मा आ भी जाती है। फिर दिया तुलसी को माँ कहकर पुकारती है। अब दूसरी तरफ़ पुलिस कृष्णा के पास फ़ोन करके उसे तुलसी के मामा की मौत की खबर बताते हैं। फिर कृष्णा तुलसी को फ़ोन करके मामा वाली बात बताता है, लेकिन तुलसी को तो ये बात पहले से ही पता थी। अब तुलसी के मामा की मौत के बाद पूजा पाठ की जाती है। फिर तुलसी कृष्णा को उसके साथ ही रहने को बोलती है, क्योंकि उसे पता था अगर वो उससे दूर जाएगा तो दिया की स्पीड उसे मार देगी, जिसके बाद हमें पुलिस स्टेशन में इंस्पेक्टर अग्नि को दिखाया जाता है। वो कृष्णा के पिता और तुलसी की माँ और उस डॉक्टर के केस को एक एक्सीडेंट बताकर बंद करने की बोलता है। वो समझ गया था यहाँ पर एक आत्मा का काम है।
वो यहाँ पर काफ़ी डर गया था। अगर वो तुलसी से मिला तो वो भी मारा जाएगा, इसलिए वो इस केस को क्लोज करना चाहता है। अब तुलसी कृष्णा को सब कुछ बता देती है दिया के बारे में। वो बताती है, दिया की आत्मा ने उसको बताया था कि जिन जिन लोगों की वजह से वो तुलसी से दूर हुई थी, वो सबको मौत के घाट उतार देगी। अब केवल कृष्णा ही बचा हुआ है। अब तुलसी ये भी बताती है, मैं हमेशा अब तुम्हारे साथ ही रहूँगी, क्योंकि दिया तुम्हें मार ना सके। फिर रात को तुलसी सारी रात जाग कर कृष्णा की हिफाजत करती है, मगर कृष्णा को लगा था कि वो पागल हो गई है, इसलिए कृष्णा तुलसी को एक साइकेट्रिक के पास ले जाता है। फिर डॉक्टर उसे कुछ मेडिसिन देकर आराम करने की बोलता है, जिसके बाद तुलसी अपनी जॉब से कृष्णा के साथ रहने के लिए कुछ महीनों के लिए छुट्टी ले आती है। फिर तुलसी कृष्णा के साथ उसके ऑफ़िस में जाने लगती है, मगर एक दिन कृष्णा को उसकी कंस्ट्रक्शन साइट से फ़ोन आ जाता है और उसे बताया जाता है और वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई हैं, इसलिए वो वहाँ के लिए रवाना हो जाता है। लेकिन इस बारे में तुलसी को नहीं पता रहता, मगर जब वो बालकनी से कृष्णा को कार में जाते देखती है तो उसे मालूम चलता है दिया भी उसी के साथ थी। ये देखकर तुलसी बहुत घबरा जाती है और उसे फ़ोन करने की कोशिश करती है, मगर वो उसकी कोई भी बात नहीं मानता। फिर वो कॉल कट कर देता है, जिसके बाद तुलसी पहले तो पुलिस स्टेशन जाती है, लेकिन इंस्पेक्टर अग्नि उसकी बात पर विश्वास नहीं करता और उसकी बात भी नहीं मानता और तुलसी हार कर वहाँ से कंस्ट्रक्शन साइट निकल जाती है और दूसरी तरफ़ दिया की आत्मा कृष्णा को एक खड्डे में गिराकर मारने का प्लान बनाती है, मगर तुलसी वहाँ पहुंचकर कृष्णा को बचा लेती है, लेकिन कृष्णा को तुलसी की बात पर अभी भी विश्वास नहीं था और वहीं पर उनकी बात को एक पुजारी सुन लेता है। अब यहाँ पुजारी उनको एक स्वामी से मिलने की बोलता है और दूसरी तरफ़ इंस्पेक्टर अग्नि को देखते हैं, वो तुलसी की बातों पर गौर करता है, जो बातें तुलसी ने आकर अग्नि से स्टेशन में बोली थी। जिसके बाद हम कुछ पुजारी लोगों को पूजा करते देखते हैं और तुलसी को दिया की दर्द में चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है, क्योंकि उन पुजारियों की पूजा करने से दिया की आत्मा को तकलीफ़ हो रही थी। फिर तभी तुलसी रात को जाग जाती है और ये उसका एक बुरा सपना था, उसने जो देखा अभी। फिर तभी दरवाजे की बेल बजने की आवाज़ आती है और ये वही पुजारी थे जो सपने में तुलसी ने देखे थे और उनमें वही एक स्वामी था जिसके बारे में एक पुजारी ने उनको बताया था। मगर तुलसी उन्हें जाने को कहती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी उसकी बेटी की आत्मा को कोई तकलीफ़ हो। इसके बाद हमें मालूम चलता है इंस्पेक्टर अग्नि ने उन केसेस को दोबारा से रीओपन कर दिया है और इन केसेस पर वो अच्छे से कार्रवाई कर रहा है। यह अग्नि का अब दिमाग काम करने लगा था और दूसरी तरफ़ हम कृष्णा को देखते हैं, वो फिर से उसी साइकेट्रिक के पास जाता है और तुलसी की दिमागी हालत के बारे में बताता है, जिस पर उस डॉक्टर का कहना था कि वो दो दिन के लिए बाहर चला जाए, किसी को बिना बताए। और जब तुलसी नोटिस करेगी कि कृष्णा तुलसी के बिना अकेले ठीक रह सकता है तो शायद उसकी दिमागी हालत ठीक हो जाए। और फिर कृष्णा ऐसा ही करता है, वो अगले दिन अपने फ्रेंड के घर निकल जाता है और वहीं हम दिया की आत्मा को भी देख पाते हैं। फिर जब सुबह तुलसी सोकर उठती है तो वो कृष्णा को वहाँ नहीं पाती, फिर वो उसको ढूँढने उसके ऑफ़िस जाती है, मगर वो वहाँ पर भी नहीं था। और दूसरी तरफ़ इंस्पेक्टर कृष्णा के घर पर जाता है, लेकिन उसे घर पर कोई नहीं मिलता और तुलसी कृष्णा को हर जगह ढूंढती है, मगर वो कहीं नहीं मिलता। और इंस्पेक्टर अग्नि भी तुलसी और कृष्णा को ढूँढने की कोशिश करता है, मगर अग्नि तुलसी को कार से रास्ते से जाते देखता है, फिर अग्नि उसका पीछा करना शुरू कर देता है। इसके बाद हम कृष्णा को देखते हैं उसके फ्रेंड के घर पर, लेकिन उसके अलावा वहाँ कोई नहीं था। फिर वहाँ अजीब सी हलचल होने लगती है। ये देखकर कृष्णा काफ़ी डर जाता है और वहाँ की लाइट लुपलाई लुपलाई करने लगती है और वहाँ की चीज़ें अपने आप गिरने लगती हैं और दीवारें वहाँ की आगे बढ़ती हैं उसे मारने के लिए। फिर तभी वहाँ पर तुलसी पहुँच जाती है और दिया की आत्मा का हाथ पकड़ लेती है। फिर तभी हमें मालूम चलता है कि तुलसी की कार का एक्सीडेंट हो गया था और वो मर चुकी थी। फिर तभी इंस्पेक्टर अग्नि उसकी बॉडी को लेकर हॉस्पिटल जाता है और किसी तरह से डॉक्टर उसकी जान बचाने में कामयाब हो जाते हैं और तुलसी बच जाती है। यहाँ तुलसी मौत को चकमा देकर वापस आ जाती है। दरअसल जब तुलसी मर गई थी, फिर उसकी आत्मा निकलकर सीधा दिया के पास गई थी और उसने दिया को गलत काम करने से रोका और कृष्णा को न मारने को कहा, क्योंकि तुलसी अपने पति कृष्णा को नहीं खो सकती थी। और यहाँ तुलसी अपने बेटी दिया को असली रूप में देख लेती है, जिसके बाद डॉक्टर आकर अग्नि को बताती है, उसने दो जिंदगियाँ बचाई हैं, क्योंकि तुलसी प्रेग्नेंट है, यानी कि अब दिया की आत्मा ने यहाँ पर दूसरा रूप ले लिया है, क्योंकि तुलसी प्रेग्नेंट थी और अब दिया दोबारा से जन्म लेने वाली है। और ये बात सुनकर यहाँ पर अग्नि बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि वो समझ गया था तुलसी के लिए उसकी बेटी कितनी ज़रूरी थी और इसीलिए वो यहाँ पर बहुत दुखी रहा करती थी। फिर कहानी के एंडिंग में हम तुलसी को देख पाते हैं, वो अब बहुत खुश रहने लगी थी और इसी के साथ ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की कहानी? मेक श्योर काफ़ी पसंद आई होगी और इसी तरह का कंटेंट आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ। Thank you so much.